Hello and welcome guys, स्वागत है आपका FANTASY DECENT CHALLENGER में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे FanCode ECS T10 LANDSKRONA की, जो कि मैच होने वाले थे लोम्मा वर्सेस हिसिंग जेंट्स के बीच में। तो चलिए दोनों ही टीम के प्लेयर पर एक बार नजर कर लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे स्मॉल लीग में लेके जा सकते हैं, कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे ग्रैंड लीग में पिक कर सकते हैं, प्लस कौन सा प्लेयर हमारे लिए कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के लिए बेस्ट चॉइस रहेगा, उसके बारे में बात कर लेंगे। पिच रिपोर्ट देख लेते हैं एक बार और लास्ट में हमारी फैंटेसी टीम देख लेते हैं एक बार कि कौन से प्लेयर को हमें लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे अवॉइड करके जा सकते हैं। सारी डिटेल्स इसी वीडियो में कवर कर लेंगे। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो बात करें इस मैच की, इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि ये यूट्यूब चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले आपको यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, क्योंकि ये पूरी टूर्नामेंट इसी यूट्यूब चैनल पर कवर किए जाएंगे। इसके साथ साथ आपको मिल जाएगा ऐसे के सी टी ट्वेंटी के वीडियोज़ और इसके साथ साथ आज से नई टी टी ट्वेंटी भी शुरू होने वाले हैं, सारे मैचेस की वीडियो आपको इसी यूट्यूब चैनल पर मिल जाएंगे। तो सबसे पहले आपको यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और ऐसे telegram channel से जुड़ना बिल्कुल मत भूलेगा, क्योंकि यहाँ से फाइनल अपडेट और टीम वगैरह आपको टेलीग्राम में मिलेगी। तो टेलीग्राम से जुड़ने के लिए मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऑलरेडी लिंक अटैच किया हुआ है। इनकेस अगर लिंक वर्क ना करे टेलीग्राम में जाकर आप सर्च करेगा FANTASY DECENT CHALLENGER या फिर आप सर्च कर सकते हो at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा। सिंपली उसे ज्वाइन कर लेना है। लेकिन याद रहे यहाँ से पंद्रह सौ से करीब आपको सब्सक्राइबर दिखेंगे, वही चैनल को ज्वाइन करेगा, क्योंकि बाकी जितने भी सारे चैनल्स हैं हमारे नाम से फ्रॉड चला रहे हैं। तो बात करें इस मैच की, तो ये मैच शाम को चार बजकर तीस मिनट पर पहली मैच खेली जाएगी, दूसरी मैच यहाँ से छः बजकर तीस मिनट पर खेली जाएगी। वेन्यू रहेगा LANDSKRONA क्रिकेट क्लब स्वीडन। और पिच रिपोर्ट की बात करें तो ऐसे न्यूट्रल और बैलेंस पिच रहने वाली, यानी कि दोनों को इक्वली सपोर्टेड पिच रहेगा। एवरेज स्कोर की बात करें तो ऐसे एक सौ दस रन के आसपास स्कोर बनता हुआ नजर आ सकता है, इवन इससे ज़्यादा भी स्कोर हो सकता है। तो सबसे पहले बात करें यहाँ से टीम लोमा की, तो कल दोनों ही मैच अपनी जीत के आ रही है और उनकी जीत का मेन मुख्य कारण रहा यहाँ से नजम हक। तो ओपनिंग करवा रहे हैं यहाँ से साजिद अहमद और यहाँ से नजम हक दोनों ओपनिंग करवा रहे हैं। और साजिद अहमद ने पिछली दोनों ही मैच के अंदर इतना कोई खास परफॉर्मेंस दिया नहीं है, दोनों ही मैच के अंदर एक एक रन किया है, लेकिन यहाँ से ओवरऑल रिकॉर्ड ठीक ठाक है, यहाँ से कभी भी वापस कमबैक कर सकता है। तो डिफरेंशियल वे में इनको ट्राई करना हो तो कर सकते हैं। बाकी नजम हक तो वेरी इंपॉर्टेंट रहेंगे, इवन सीधा कैप्टन या वाइस कैप्टनशिप की सीधी पिक रहने वाली यहाँ से नजम हक, मैं इनको जरूर कैप्टन या वाइस कैप्टन करके जा सकता है। इवन ज़्यादातर कैप्टन उनको करके आ सकते हैं पब्लिक, साठ परसेंटेज सिलेक्शन यहाँ से यहाँ से कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप का है। लेकिन इनके बारे में बता दो कि पहली मैच कल थी उनकी, कल हमारे कैप्टन थे दोनों मैच के अंदर यहाँ से, आ, लेकिन आपको बता दूं कि इनका सिलेक्शन कल काफ़ी कम था, लेकिन हमने उनको पहले ही प्रेडिक्ट कर दिया था, क्योंकि ओवरऑल रिकॉर्ड हमारे पास थे दो मैच के अंदर यहाँ से करीबन इक्यावन की एवरेज से एक सौ एक रन था और यहाँ से चार ओवर्स की गेंदबाजी भी की हुई थी। तो इनको मैंने कैप्टनशिप की दी हुई थी और कल वन साइडेड विनिंग करवाने में हमारी बहुत सारी हेल्प की, तो एक बार फिर से मैं इनको करके जा सकता हूँ। Ibrahim Ahmed very important pick रहेंगे, इनको सीधा हम लेके जा सकते हैं हमारी टीम के अंदर। दोनों ही मैच के अंदर ठीक ठाक परफॉर्मेंस दिया है, ऐसे अट्ठाईस और उन्नीस I think शायद आपको दिखेंगे ऐसे विकेट कीपिंग सेक्शन से, तो सीधी पिक रहने वाली है।
इरफान महमूद ने पिछली दोनों ही मैच के अंदर विकेट निकालते हुए आ रहे देखो ओवरऑल टी टेन के अंदर उनके विकेट नहीं थे, दो मैच के अंदर ज़ीरो विकेट थे, लेकिन यहाँ से टी टी ट्वेंटी के अंदर यहाँ से आठ विकेट निकाले हुए पाँच मैच के अंदर तो कभी भी यहाँ से विकेट निकालता हुआ नजर आ सकता है और आप देख सकते हो दोनों मैच के अंदर विकेट निकाले हुए हैं। रईस अहमद इंपॉर्टेंट पिक बन सकते हैं, दो मैच के अंदर दो दो ओवर्स की गेंदबाजी की, लास्ट मैच के अंदर दो विकेट्स भी निकाली, तो as a player important pick बनेंगे। मैं एक बार फिर से आप उनको लेके जा सकते हो। बाकी Jamal Bajwa okay okay pick करेंगे, ग्रैंड लीग वगैरह में ट्राई करना है, लेकिन एक बात याद रहे ओवरऑल रिकॉर्ड्स काफ़ी अच्छे हैं, कभी भी बैटिंग से यहाँ से धमाल मचा सकता है, तो डिफरेंशियल वे में इनको ट्राई करना हो तो कर सकते हो। इवन एक विकेट भी निकाले हुए ऐसे टी ट्वेंटी में सात मैच खेलते हुए एक विकेट निकाले हुए, बाकी टी टेन के अंदर अभी तक ओवर्स नहीं करवाए, तो कभी भी बॉलिंग भी करवा सकता है, ऐसा राइट आर्म मीडियम फास्ट गेंदबाज है। Mohsin Ahmed okay okay pick रहेंगे, बैटिंग से काफ़ी नीचे आते और बॉलिंग से तो बॉलिंग करवाते नहीं, तो फिर इनके बारे में ज़्यादा कुछ इनको लेना बहुत ही रिस्की हो जाएगा। तो स्मॉल लीग में तो मैं बिल्कुल प्रीफर नहीं करता, ग्रैंड लीग वगैरह में रिस्की खेलो तभी ट्राई करना हो तो कर सकते हो, क्योंकि यार टी टेन मैच है और यहाँ से कोई भी प्लेयर कभी भी परफॉर्म कर सकता है। Julki Rashid very important pick रहेंगे, दोनों ही मैच के अंदर दो दो विकेट निकाले, इवन कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के लिए एक अच्छी चॉइस है, इनको ट्राई कर सकते हैं। इवन इनको बैटिंग करने का मौका मिल गया तो थोड़ी बहुत रन भी मार के दे सकते हैं यहाँ से जुल्की रशीद, जो इंपॉर्टेंट पिक है। यहाँ से अजीज इंपॉर्टेंट पिक, दोनों ही मैच के अंदर विकेट निकालते हुए आ रहे हैं, तो हमारे लिए वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे। दस मैच के अंदर सात विकेट थे ऑलरेडी यहाँ से, तो इनको जरूर लेके जाएंगे। और दोनों ही मैच के अंदर दो दो ओवर्स की पूरी गेंदबाजी करवाई, यहाँ से राइट आर्म मीडियम फास्ट गेंदबाज है, यहाँ से डेथ ओवर्स वगैरह में जरूर गेंदबाजी करवाएगा। Masood Malik okay okay pick रहेंगे, लेकिन बैटिंग से कभी भी ऊपर प्रमोट किया जा, जा सकता है, ये थोड़ा सा आपको ध्यान में रख के चलना है। छः मैच के अंदर यहाँ से 117 रन है, करीबन 24 के एवरेज से, तो बैटिंग से उनको कभी भी ऊपर भेजा जा सकता है। बाकी Haroon Sedial okay okay pick, Shedi okay okay pick रहेंगे, ग्रैंड लीग वगैरह में ट्राई करना चाहो तो कर सकते हो। बाकी बेंच से अगर कोई भी खेलता है तो इनके स्टेट्स आपको टेलीग्राम में प्रोवाइड करवा दूंगा। अवेश अमीर एक अच्छी पिक है, इनको ट्राई कर सकते हो आप लोग। यहाँ से साजिल अफजल एक अच्छी पिक है, इनको ट्राई कर सकते हैं। बिलाल अहमद है, यहाँ से रिजवान अफजल है। देखो बॉलर्स इनके पास बहुत ही अच्छे अच्छे, जितने खेल रहे हैं वो तो अच्छे हैं, साथ में यहाँ से बेंच पे भी आप देखो यहाँ से राशिद खान खेल रहे हैं। <laughs> ये तो ये अपने राशिद खान आईपीएल वाले अफगानिस्तान वाले राशिद खान नहीं है, ये इनके खुद के राशिद खान हैं। बाकी और कोई प्लेयर्स ठीक ठाक है यहाँ से, तो इनमें से कोई भी खेलता है तो इनके स्टेट्स आपको टेलीग्राम में जरूर प्रोवाइड करा दूंगा, तो टेलीग्राम से जुड़ जाएगा। अभी बात करते हैं ऐसे एच एस एच एस जी की, तो यहाँ से चार मैच खेली जिसमें से तीन मैच जीत के आ रही है और एक मैच यहाँ से हार के आ रही है। तो यहाँ से पहली दोनों ही मैच जीती थी और कल भी यहाँ से तीसरी मैच उन्होंने जीती, यहाँ से 141 रन का स्कोर यहाँ से उन्होंने चेज किया, तो यहाँ से काफ़ी कॉन्फिटेबल थी, लेकिन इसके बाद बावजूद लास्ट दूसरी मैच लास्ट मैच अपनी हार के आ रही है। तो यहाँ से एक बार फिर से आज की मैच जो है टक्कर वाली देखने को मिल सकती है, क्योंकि जो टीम यहाँ से 141 रन का स्कोर चेज कर सकती है ऐसे दस ओवर्स में, तो ये से इनके पास एक अच्छी कैपेसिटी है, एक अच्छी क्षमता है और कभी भी कुछ ना कुछ उल्टा पुल्टा कर सकती है। तो यहाँ से दोनों ही टीम एक दूसरे को टक्कर दे सकती है, तो ये मैच थोड़ी सी देखने लायक होगी, मज़ा आएगा।
चैतन्य किल्लारी बैटिंग के साथ साथ यहाँ से बॉलिंग भी कर रहे हैं, लेकिन हालांकि उनको विकेट से एक भी मैच के अंदर अभी तक मिला नहीं है। सॉरी, एक मैच के अंदर विकेट मिला, लेकिन तीन मैच के अंदर अभी तक विकेट नहीं मिला। तो एज अ प्लेयर लेके जाएंगे, क्योंकि बैटिंग के साथ साथ बॉलिंग भी करवा रहे हैं, तो इनको छोड़ना बहुत रिस्की हो जाएगा। तो एज अ प्लेयर हमारे लिए इंपॉर्टेंट पिक बनेंगे। ऐसे Nikhil Nitin Ramakrishnan very important pick रहेंगे। पिछले दोनों ही मैच के अंदर ज़बरदस्त परफॉर्मेंस किया है, चारों ही मैच के अंदर अच्छा परफॉर्मेंस दिया। देखो ज़्यादातर जनता इनको कैप्टन या वाइस कैप्टन करके आ सकती है। इवन कैप्टन अगर एन हक को करेगी तो यहाँ से ज़्यादातर जनता यहाँ से इनको रामाकृष्णन को वाइस कैप्टनशिप दे सकती है। तो आप भी अगर सेफ जाना चाहो तो इनको दे सकते हो वाइस कैप्टनशिप वगैरह। गोल Gokul Srinivasan very important pick रहेंगे। पहली तीनों ही मैच के अंदर तीन तीन ओवर्स की गेंदबाजी की, एक एक विकेट भी निकाली, लेकिन लास्ट मैच की बात करूँ तो उन्होंने ओवर्स ही नहीं की, लेकिन फिर भी एक बार वापस ओवर्स भी करवा सकते हैं यहाँ से बैटिंग के साथ साथ। तो as a player important pick रहेंगे, इनको जरूर मैं लेके जाऊँगा। बाकी अप्पा राव अभी तक तो परफॉर्मेंस के बेसिस पर हम लोग उनको लेके नहीं जा सकते, लेकिन यहाँ से याद रहे नौ मैच के अंदर सात विकेट है टी ट्वेंटी के अंदर, तो कभी भी यहाँ से एक दो ओवर्स करवा के एक दो विकेट निकाल जाए तो यहाँ से सरप्राइज बिल्कुल नहीं होना है आपको, क्योंकि कभी भी यह बंदा इस लेवल का परफॉर्मेंस दे सकता है। बाकी सटीक ओके ओके पिक रहेंगे, ग्रैंड लीग वगैरह में ट्राई करना है आपको। और वैभव जोशी हर एक मैच के अंदर विकेट निकाल रहे हैं, प्लस लास्ट मैच के अंदर तो बैटिंग से भी ट्वेंटी सिक्स रन कर दिए थे, तो एज अ प्लेयर यहाँ से Vaibhav Joshi very important pick रहेंगे, इनको छोड़ के नहीं जा सकते यहाँ से। आ, ये आपके लिए डिफरेंशियल पिक बनेंगे। यहाँ से R Nanjunda Swamy okay okay pick रहेंगे। ग्रैंड लीग वगैरह में इनको जरूर ट्राई करना है, क्योंकि हर एक मैच के अंदर लगभग पूरी ओवर्स करवा रहा है, तो ये कभी भी आपको एक दो विकेट लेता हुआ नजर आ सकता है, जैसे कि उन्होंने लास्ट मैच के अंदर विकेट निकाली, तो ये थोड़े से डिफरेंशियल वे में आपको इनको जरूर ट्राई करना है। Shriram Sridhar okay okay pick रहेंगे, इनको ग्रैंड लीग वगैरह में भी लेना बहुत रिस्की हो जाएगा। बाकी नालगे को जरूर अपनी टीम के अंदर लेके जा सकते हो। पहली मैच के अंदर तीन विकेट निकाल दिए थे, पिछली दोनों मैच के अंदर एक विकेट मिला है, बाकी फिर भी कंटिन्यूसली ओवर्स करवाएगा और यहाँ से विकेट चटका सकता है। कम्मा लास्ट मैच के अंदर कमाल कर दिया, <laughs> कम्मा ने कमाल कर दिया, लास्ट मैच के अंदर दो विकेट निकाले, इससे पहले पहले दोनों मैच के अंदर एक एक विकेट निकाला था, तो एज अ प्लेयर अभी उनको लेके जा सकते हैं हम लोग। बाकी रेड्डी ओके ओके पिक रहेंगे, ग्रैंड लीग वगैरह में ट्राई करना है। बाकी बेंच से अगर कोई भी खेलता है तो इनके स्टेट्स आपको टेलीग्राम में प्रोवाइड करवा दूंगा, तो टेलीग्राम से जुड़ना बिल्कुल मत भूलिएगा। यहाँ से देखो ककरला अगर खेलते हैं तो एक बार फिर से मैं इनको लेके जा सकता हूँ। तो चलिए देख लेते हैं अभी हमारी फैंटासी टीम कौन सी रह सकती है, कौन से प्लेयर को लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे अवॉइड करके जा सकते हैं। तो विकेट कीपिंग सेक्शन की बात करते हैं, ऐसे इब्राहिम अहमद हमारे लिए इंपॉर्टेंट पिक बनेंगे, दोनों मैच के अंदर ठीक ठाक परफॉर्मेंस दिया है। तो ये और बाकी कोई ऑप्शंस की बात करते हैं, ऐसे जे बाजवा बहुत ही रिस्की है, तो इनको ट्राई करना हो तो कर सकते हो। बाकी ऑलराउंडर सेक्शन में ऐसे ए एन रामाकृष्णन, यहाँ से जेड राशिद और यहाँ से एस अहमद को मैंने पिक किया है। देखो एस अहमद जो है, एस अहमद यहाँ से दोनों ही मैच के अंदर ओपनिंग करवाया है, तो इसके लिए मैंने पिक किया है। बाकी थोड़ा बहुत रिस्की है, तो आप अगर सेफ जाना चाहो तो अगर किसी और को पिक करना चाहो तो कर सकते हो अपने अकॉर्डिंग। ऑलराउंडर सेक्शन में ऐसे जी जी श्रीनिवासन, यहाँ से एन हक, यहाँ से आर अहमद और यहाँ से सी किल्लारी को मैंने पिक किया है। बाकी ऑप्शन से यहाँ से आई महमूद को अगर लेना हो तो ट्राई कर सकते हो। बाकी R R Nanju Swamy okay okay pick रहेंगे। बॉलिंग सेक्शन से यहाँ से एस नालगे, यहाँ से एम अजीज और यहाँ से वी जोशी हमारी टीम के अंदर रहेंगे। कम्मा ने लास्ट मैच के अंदर दो विकेट निकाले तो इनको ट्राई करना हो तो कर सकते हो, बाकी ऑप्शन सारे ठीक ठाक है और कुछ चेंजेस करना चाहो तो अपने अकॉर्डिंग कर सकते हो। तो अभी के लिए कुछ इस तरह से टीम बनेगी हमारी कि कैप्टन हमारे रहेंगे ऐसे एन हक और यहाँ से वाइस कैप्टन यहाँ से जेड राशिद रहने वाले हैं। और बाकी आप सेफ जाना चाहो तो ऐसे एन रामाकृष्णन जो है इनको आप कैप्टन या वाइस कैप्टनशिप दे सकते हो, क्योंकि ज़्यादातर जनता इनको कैप्टन या वाइस कैप्टन करके आ सकती है। बाकी ऑप्शन यहाँ से आर हक, आर अहमद भी एक अच्छी चॉइस है यहाँ से किल्लारी और या श्रीनिवासन, ये तीन दो तीनों प्लेयर को आप कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के तौर पर ट्राई कर सकते हो। तो अभी के लिए कुछ इस तरह से टीम रहेगी, लेकिन याद रहे ये डेमो टीम है। फाइनल टीम आपको मिलेगी टेलीग्राम में फाइनल लाइनअप के बाद, तो टेलीग्राम से जुड़ना बिल्कुल मत भूलिएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऑलरेडी मैंने लिंक अटैच किया हुआ है, इनकेस अगर लिंक वर्क ना करे टेलीग्राम में जाके आप सर्च करिएगा FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आप सर्च कर सकते हो at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा, सिंपली उसे ज्वाइन कर लेना। तो यहाँ अगर वीडियो अच्छा लगे वीडियो को आप लाइक और शेयर कर सकते हो। बाकी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि आगे आने वाले और अच्छे मैचेस के वीडियो आपको इसी यूट्यूब चैनल पर मिलने वाले हैं। तो मिलते हैं हम लोग अगली वीडियो में एक नई सरप्राइज वीडियो के साथ। तब तक आप पूरा वीडियो देखते रहो, अच्छा एनालिसिस करते रहो, अच्छी टीम बना रहे हो, अच्छी विनिंग करते रहो। बाय, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।